Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ Paneer Pizza. जैसे कि आप देख सकते हैं यह बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार घर पे बन के तैयार हो जाती है, मार्केट से भी अच्छा। और इसे आप जब चाहे अपने घर में बच्चे बड़े सबके लिए बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही लाजवाब रहती है ये Paneer Pizza. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना यमी यमी यानी टेस्टी सा ये लग रहा है। इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को like share and subscribe करना ना भूलें और bell icon भी ज़रूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो इस तरह से देखिए, मैं आपको इसे पीछे से भी दिखा देती हूँ, बिल्कुल जला नहीं है, एकदम मस्त बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुआ है, मार्केट से भी अच्छा। देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना मज़ेदार और टेस्टी लग रहा है। और मैं आप, आपको इसे नीचे से पलट के भी दिखाती हूँ। देखिए इसका जो नीचे का जो पोर्शन है बेस देख सकते हैं, बिल्कुल भी जला नहीं है, एकदम परफेक्ट और मज़ेदार बनके तैयार हुआ है। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले OTG को प्रीहीट करूँगी। टेम्परेचर रहेगा 180 और इसका दोनों रड हम यहाँ पे गर्म करेंगे। टाइमर हम यहाँ पे 10 मिनट्स के लिए सेट करेंगे प्रीहीट होने के लिए। और मैंने यहाँ पे लिया है पिज़्ज़ा का बेस। मैंने इसका रेसिपी ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल रखा है और आप चाहें तो मार्केट से भी मंगा के यूज़ कर सकते हैं या घर पे भी बना सकते हैं, आपको जैसे ठीक लगे आप कर सकते हैं। तो इसमें हम डालेंगे पिज़्ज़ा सॉस। तो इस तरह से इसके ऊपर हम पिज़्ज़ा सॉस अप्लाई कर देंगे, चारों तरफ से इसे अच्छे से फैला दे। ये देखिए इस तरह से चारों तरफ में हम इसे अच्छे से फैला देंगे। बहुत ही आसान सी है ये रेसिपी। OTG में आप इसे तुरंत फटाफट से बना सकते हैं अपने बच्चे के लिए या घर में जो भी पिज़्ज़ा खाना पसंद करते हैं उनके लिए। देख सकते हैं इस तरह से बिल अप्लाई करना है। ये देखिए इस तरह से चारों तरफ से अच्छे से जो सॉस है उसे इस तरह से, पिज़्ज़ा का सॉस है उसे इस तरह से अप्लाई कर दे। अब हम इसमें डालेंगे चीज़, मोजरेला चीज़। ये मार्केट में आराम से मिल जाता है। इस तरह से देखिए इसे डालेंगे। इसे डालने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार बनती है पिज़्ज़ा। इस तरह से इसे भी हम चारों तरफ डाल देंगे। अब जितना चीज़ डालेंगे आपका जो पिज़्ज़ा है उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। देख सकते हैं इस तरह से डाल देंगे इसे। आप चाहें तो पनीर को मैरिनेट करके भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे पनीर को बिल्कुल सिंपल रखा है, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मैं यहाँ पे मेरे घर में बच्चे लोग हैं तो मैं ज़्यादा कुछ मिर्च मसाला यूज़ नहीं कर रही हूँ। आप चाहे तो पनीर पे मसाला वगैरह मिर्च वगैरह डाल के मैरिनेट करके भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी अच्छा लगता है और ऐसे सिंपल भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो ये देखिए एकदम सिंपल सी रेसिपी है। और मैंने यहाँ पे लिया है उबला हुआ कॉर्न इस तरह से।
इसे भी डाल देंगे। और आपके पास जो भी टॉपिंग्स है, कैप्सिकम, ओरिगानो, कुछ भी आप डालना चाहते हैं तो इसमें डाल सकते हैं, जो आपको पसंद है अपने अकॉर्डिंग टॉपिंग्स आप इसमें ऐड कर सकते हैं। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी लगती है पिज़्ज़ा। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे कॉर्न को डाल दिया है। अब मैंने यहाँ पे छोटे छोटे देख सकते हैं ऑनियंस लिया है, उससे भी मैं डालूँगी। मेरे घर पे जो भी था आ, मैं उसे डाल रही हूँ टॉपिंग्स में, देख सकते हैं। आपके पास जो भी टॉपिंग्स है, आप जो भी पसंद करते हैं आप बिल्कुल इसमें डाल सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी यमी से लगती है पिज़्ज़ा, देख सकते हैं। मैंने पिज़्ज़ा का जो बेस का रेसिपी है ऑलरेडी अपने चैनल पे डाल दिया है, आप चाहे तो देख सकते हैं। और फिर से हम इसमें डालेंगे चीज़। आप जितना चीज़ डालेंगे आपका जो पिज़्ज़ा है उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। मार्केट से भी अच्छा ये पिज़्ज़ा आप घर पे बना के खा सकते हैं, सुपर टेस्टी। और ये बच्चे लोग तो बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं इस पिज़्ज़े को। तो ये देखिए, इस तरह से बस डालते जाना है चीज़ को और टॉपिंग्स को। इस तरह से डाल दिया मैंने। और इसमें हम थोड़ा पनीर और ऐड करेंगे। ये देखिए, यहाँ पे मैं Paneer Pizza बना रही हूँ तो ऑब्वियस सी बात है मैं इसमें ज़्यादा पनीर ऐड करूँगी। और इसमें अब हम डालेंगे कॉर्न। मेरे पास कॉर्न भी था तो इस तरह से मैंने कॉर्न भी डाल रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है कॉर्न डालने से भी पिज़्ज़ा। और ये रहा हमारा ट्रे, इसमें हम डाल देंगे पिज़्ज़ा का बेस जो हमने रेडी करके रखा है टॉपिंग्स वगैरह डाल के। हमारा जो अवन है यहाँ पे प्री हीट हो चुका है। तो अब हम पिज़्ज़ा को डाल देंगे OTG के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने क्रम ट्रे डाल के रखा है नीचे। और ये देखिए, इस ट्रे को हम मिडिल वाले रेक पे डालेंगे इस तरह से। मिडिल वाले रेक पे डाल दिया मैंने, क्लोज़ कर देंगे। और इसका टेम्परेचर रहेगा 180 जैसे कि आप देख सकते हैं। और रेड रहेगा दोनों ऑन, और टाइमर रहेगा 10 से 12 मिनट का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 10 से 12 मिनट हो चुका है। अब हम यहाँ पे पिज़्ज़ा को बाहर निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से इसे बाहर निकाल लेंगे, देख सकते हैं आप। इसका जो चीज़ है देखिए कितना बढ़िया मेल्ट हो गया है। तो ये देखिए, अब इस, इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। इसमें मैं चिली फ्लेक्स डालूंगी और ओरिगानो डालूंगी, देख सकते हैं कितना बढ़िया और मतलब टेस्टी सा ये पिज़्ज़ा बनके तैयार हो गया है घर पे। तो ये रहा चिली फ्लेक्स, तो इसमें हम थोड़ा चिली फ्लेक्स डालेंगे इस तरह से, देख सकते हैं, और ओरिगानो डालेंगे। तो ये देखिए हमारा यहाँ पे जो Paneer Pizza है बनके तैयार है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.